हेलो दोस्तों नमस्कार मेरा नाम है भीका राम आप देख रहें बी आर भी फोटो वीडियो तो दोस्तों आज हम बात कर रहें कैटेगरी के बारे में जो वीडियो अपलोड करने के बाद में कैटेगरी सूथ करने होती है वो कैटेगरी कैसे सेलेक्ट करते हैं और वो क्यों ज़र दुर यह पहले तो उसके बारे में बात करें कैडेगरी इसलिए जरूरी है कि कोई भी और यह जो सेल्ज करती है जैसे टेकनिकल वीडियो ए यह मूझी जीक है यह interaction 마음에 का यह तो उसके लिए वो केडिग्री से स्लेक्ट करते हैं तो केडिग्री इसलिए जरूरी होती है तागे आपकी वीडियो रेंक करें तो दोस्तों उस कैडिग्री को कैसे स्लेक्ट करते हैं और उसने क्या क्या करना होता है तो आजfirst कैशा लिए एक वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए ठाकि मैं कोई अच्छा टॉपिक हो तो उस पर वीडियो बनाता रहूंगा ओके दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले अब हम क्रॉम ब्राउजर ओपन करते हैं क्रॉम ब्राउजर पर यूट्यूब चिलेक्ट करते हैं यूट्यूब चिलेक्ट करने के बाद में उससे डेक्स्टॉप साइड कर देना है त्री डॉट दिक्रा है उपर उस त्री डॉट पर क्लिक करते हैं और डेक्स्टॉप साइ आए वहाँ पर आपको क्लिक करना है यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपको क्या करना है कि क्रेश्ट स्टूडियो सेलेट करना है तो मैं क्रेश्ट स्टूडियो सेलेट कर लेता हूँ यह ओपन हो गया और मैंने सेलेट कर लिया create studio create studio select करने बाद में आपके सामने create studio का page open हो जाएगा कोई सिस्तर हैगा तो मैं थोड़ा इसको zoom कर लेता हूँ और कोई एक video select करता हूँ जिसको मुझे category sense करनी है तो मैं एक video यहां से select कर लेता हूँ यह load हो रहा है यह मेरे सारे video खुल गए video open होने के बाद में मैं यहां zoom करके आपको दिखा देता हूँ कि यहां पर edit पर click करना है आपको edit पर click करने के बाद में आपका जो video है वो open हो जाएगा और नीशे video के नीशे 4 option दिख रहे हैं आपको advanced setting पर click करना है advanced setting पर click करने के बाद में आपके सामने देखिए category, category open हो गया है, जिस category बद आपको दो भी video बना है, उस category की select कर ला है, मेरा वीडियो है, जो music category की है, तो मैंने music select कर लिया, तो इसी तरह यहां से आपको category select करने बाद में, ओपर save का option है, save पर click कर देना है, और Save पर क्लिक करने के बाद में आपको बाहर आ जाना है तो इसी तरह आप भी अपने वीडियो चेंज कर सकते हैं तो दोस्तों हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो Like, Share, Comment, Subscribe जरूर करें धन्यवाद